हाई गाईस, करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अभी शेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम 24 फरवई तक के सभी इंपोर्टन करंट अफेर्स कवर करने वाले हैं हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंते तक चरूर देखेगा, आज भी आपको काफी कुछ चानने के लिए मिलेगा साथ ही गाइस इस सेशन को सुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा यदि आप हमारे डेली करंट अफेर्स पीडियेफ, वीकली पीडियेफ और मंतली पीडियेफ चाते हैं तो इस वीडियेफ के फर्स्ट कोमेंट में या फिर वीडियेफ के डिस्क्रिप्शन में दियेगए लिंक पर क्लिक करके पासकते हैं साथ ही आप गूगल प्लेइ स्टोर से करंट अफेर्स फंडा अपको इस्टॉल कर लिजे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और कोई भी अगर आपका डाउट हो मारे पीडियेफ कोड से संबंदित तो आप हमें कमेंट बोक्स में जरूर लिखेगा तो चलिए फिर करते हैं शुरुवात इस वीडियो सेशन की सबसे पहले 23 फरवरी को पढ़े गए करंट अफेर्स क्विक्ली रिवाइस कर लेते हैं कोल इंडिया को इंडिया का मोस्ट ट्रस्टेड पब्लिक सेक्टर कंपनी अवार्ड दिया गया है के दिया हम 2022 विंटर ओलंपिक गेम्स की बात करें जो की चाइना में हुए हैं इसमें नौर्वे ने सबस्यादा मैडल सीते हैं वर्ड थिंकिंग डे यहर साल 22 फरवरी को मनाया जाता है इंडिया का फस्ट बायो सेफटी लेवल 3 कंटेन्मेंट मॉबाइल लेवरेटरी इसको नासिक महारास्ट में इनोग्रेट किया गया ओमान और इंडिया इन दोनों ही देशों के जो एर फोर्स हैं इन्होंने एर फोर्स इस्टेशन जोथपूर में इस्टर्ण ब्रीज 6 इस नाम की एक एकसरसाइज में पार्टिस्पेट हिया डॉनबास रीजन जोकी एकसर्ण न्यूज में रहता है यह युक्रेन में लोकेटेड है एर टेर ने ग्लोबल CMEWE 6 अंडर्सी केबल कंसोर्टियम इसको जोइन कर लिया है एडिडास ने टेबल टैनिस प्लेयर मनीका बत्रा इन्हें अपना ब्रेंड अम्बेस्टर न्यूक्त किया है गांधियन शोशल वर्कर और पद्मश्री सकुंतला चोधरी इनका हाली में निधन हो गया उमादास गुपता ने बुख लिक किया है जिसका नाम है A History of Sriniketan रभिंद्रनाथ टैगोर्ड्स पाइनरिंग वर्क इन रूरल कंस्ट्रॉक्शन आसा पारिक को दादा साहिब फाल के International Film Festival Awards 2022 में Outstanding Contribution to Film Industry Award से सम्मानित किया गया है चमबा जोकी हिमाचर परदेश में है ये भारत का सोवा हर घर जर्लिटिस्टिक बन गया है इंडिया संयुक्त अरब अमिरात में IIT इस्टेब्लिश करेगा और Central Government ने 2022-2026 तक के पीरेड के लिए Interoperable Criminal Justice System ICJS प्रोजेक्ट को एप्रूव कर दिया है चलिए अब देखते हैं 24 फरविश तक के सभी Important Current Affairs SIDB launched Waste to Wealth Creation Program in which state पूछ रहा है कि SIDB ने किस राज्य में Wealth to Waste Creation कारेक्रम शुरू किया है Options आपके सामने है और सही आंसर Option C है West Bengal तो West Bengal के सुंदर बंस में महिलाओ के लिए SIDB यानि कि Small Industries Development Bank of India इसने Waste to Wealth Creation Program launch किया है एक fact मैं आपको बता दूँ मैं यहाँ पर लिखना भूल गया यह अपनी तरफ से मैं बता रहा हूं यह जो सुंदर बं है इसको Cyclone Capital of India भी कहते हैं तो यह fact भी आप नोट डाउन कर लिए जो IMD है भारत का ठीक है तो इसने बताया है कि सुंदर बं को इसने डिक्लेर किया हुआ है Cyclone Capital of India यह चीज़ा आप नोट डाउन जरूर कर लिजेगा आपको बता दें Waste to Wealth creation Program इसमें क्या होगा जो महिलाए हैं वो जो fish scales होती है यानि कि skin के ओपर का जो part होता है na fish के उसको scales बोलते हैं तो इनसे ornaments और 100 पीसेज बनाएंगी फिसको market में जो है supply किया जाएगा आपको बता दें यह SIDBI के Mission Swalumban इस एक मिशन का पार्ट है और बाकी आपको जानना चाहिए अगर हम सेड़ भी की बात करें Small Industry Development Bank of India की तो इसको 2nd April 1990 में सेट अप किया गया था और फिलाल इसके Chairman and Managing Director Siva Subramaniam रमन है और इसका Headquarters लकनव उत्तरबर्देश में है आगे बढ़ते हैं The Jammu and Kashmir Government signed a pact with which country for the transformation of the sheep farming sector पूछ रहे हैं कि भेड़ पालन चेतर के transformation के लिए Jammu और कश्मीर सरकार ने किस तेश के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये है Options आपके सामने हैं और सही आंसर Option D रहेगा New Zealand देखे आपको बता दू जो New Zealand है और Australia है और अगर आप इधर East इस माफ की जगा इधर अगर आप West में चले जाएं तो Denmark हो गया, Finland हो गया ये सबी countries जो है अपने sheep farming के लिए जानी जाती है तो इसलिए Jammu and Kashmir में जो sheep sector है इसको और अच्छा करने के लिए यहाँ पर New Zealand से मदद ली जाएगी इसलिए इसके साथ एक pact sign किया गया है बाकि आपको जानना चाहिए हाली में हमने पढ़ा था कि Jammu and Kashmir के चिनाव वैली में कंचोथ festival इसको celebrate किया गया है बाकि ये screenshot मैंने अपनी जो मंतली PDF है उससे लिए है इसमें Jammu and Kashmir के बाले में आपको जानकारी जानने चाहिए कि Union Territory 31 सक्ट पर 2019 को ये बना है Capital स्रीनगर है समर और Jammu इसकी winter capital है Lieutenant Governor Manos Sina है और strategy के लिए हम बात करें तो ये सब जान लीजिए आप सेकुल अलम एरपोर्ट किया पर है डल लेख है वोलर लेख है अंचर लेख है दचिगम नेसल पार्क है किस्तवार नेसल पार्क है सलीम अली नेसल पार्क और कजिनाग नेसल पार्क ये सब ही Jammu and Kashmir में है चलिए आगे बढ़ते हैं विच ओर्गनाइजेशन लांच्ट विट टोबैको एप किस संगढ़न ने कोई टोबैको एप लॉंच गिया है सही औंसर ओप्षण डी है वर्ट हैल्थ ओर्गनाइजेशन तो वर्ड हैल्थ ओर्गनाइजेशन ने विट टोबैको एप लॉंच किया है और आपको जानना चाहिएग tua हम टोबैको की बात करें तो यह वर्ड का लेडिंग कोज है डैथ का और लगभग हर साल एट मुझें परसंस जो हैं मरते हैं टोबैको की कारण जो कैंसर हो जाता है बाकिया आपको जाना चाहिए कमिट टू क्विट कैम्पेंड किस सम्बंदित है तब भी आपका आंसर डबल एच्चो का पूरे साल भर चलने वाला कमिट टू क्विट कैम्पेंड इसका एक हिस्सा है तो इस तरह से पूछ सकते हैं आप से कि कमिट टू क्विट कैम्पेंड किस और्गनाजेशन सम्बंदित है आंसर होगा डबलू एच्चो के बारे में जानना चाहिए इस्थापना 1948 में हुई थी 194 मेंबर हैं इसके हैड़कॉर्टर जिनेवा स्विट्जर लेंड में है और डिरेक्टर जन्रेन इसके ट्रोस अधरों विच कंट्री टेस्टेट सी डॉम अन्यू नवल एयर डिफेंस सिस्टम किस देश ने नई नौ से न वायू रक्षा पढ़ना ली सी डॉम का परिक्षन किया है ओप्षन साब के सामने है और सही आंसर होगा ओप्षन ए इस्रेल तो देखिए इस्रेली डिफेंस फोर्स इन्होंने सी डॉम का सफलता पुर्वक जो है इसको टेस्ट फायर किया है आपको बता दें सी डॉम क्या है जो इस्राइल का आईरन डॉम मिसाइल डिफेंस सिस्ट किसका है तो आंसर होता है इस्राइल बाकी इस्राइल के बारे में आपको जानना चाहिए यहां कि प्रेजिडेंट इसाक हर्जोग है प्राइम निस्टर नेफ्ता ली बैनेट है करंसी हां कि इस्राइली शेकल है और यहां कि जो गवर्मेंट की जो सीट है जहां से काम करती है वो जेरुसलम है गोर्मन्ट सीट में ने लिखा है capital नहीं लिखा है क्योंकि capital इसराइल तो मानता है उसको लेकिन इंटरनेशनली उसको रिख गनाइज नहीं किया गया है कि उसी capital जेरुसलम है आपको बता दू जब डोनाल्ड टर्म प्रेजिडेंट थे तो उन्होंने इसराइली केपिटल जो जेरुसलम है उसको हरीकागनाइस कर दिया था कि हाँ जेरुसलम को हम जो है अफिशली मान लेते हैं लेकिन भारत ने वहां से अपने पैर पीछे किछ लिए थे और भारत ने कहा था कि हमारी policy पहले से ही वो बनी हुई है हम इसराइल और पलेस्टीन इसमें डिफरेंस नहीं करते है और किसी एक की तरफ ज़ये ज़्यादा जुकाव नहीं कर सकते हैं इसलिए हमारी ओर से तेल अवीव, आपको बता दू, मतलब डिरेक्टली तो यह सेगा, लेकिन भारत जो है, तेल अवीव को ही एक तरह से कैपिटल मानता है, तेल अवीव में ही भारत की embassy मुझूद है, तेल अवीव जो है, काफी खूपसूरा city है, इसराइल की है, तो यह आ personal of force, सभी कर्मियों को केंदरे बल वेतन पैहिच परदान करने के लिए, किस bank ने awesome rifles के साथ भागेदारी की है, options आपके सामने है, और सही answer option, यह रहेगा, bank of बडोदा, तो देखे, bank of बडोदा ने awesome rifles, जो की oldest paramilitary force है भारत की, यह fact आपको जानना चाहिए, पूछ लेते हैं, कि oldest paramilitary force कोन सी है, आंतरोगा, awesome rifles, इसके साथ एक MOU साइन किया है, जिसके तहट, जो भी, अभी serving employees है, इसमें, awesome rifles में, और retired जो है, उन सभी को, बडोदा Central Forces salary package प्रोवाइट कराएगा, बाकिया आपको जाना चाहिए, bank of बडोदा के MD&CO संजीव चड़्डा है, headquarters अलकापुर बडोदा में है, टेग लाइन है, इंडिया इंटरनेशनल बैंक, और हाली में हमने पढ़ा था कि, bank of बडोदा ने, क्रिकेटर, शफाली वर्मा, इनको अपना brand endorser, sign किया है, नेशनल डैम सेफटी अथरोटी हैस कम इंटू फोर्स, ओन विच टेट, पूछ रहे हैं कि, राष्ट ये बांध सुरक्सा प्रादिकरण, किस तारीक को लाग हुआ है, फिर अस्तित्व में आया है, ओप्शन्स आपके सामने है, सही आंसर ओप्शन ए रहेगा, 18 वर्वरी 2022 को, देखें, नेशनल डैम सेफटी अथरोटी, इस सा मकसद क्या है, डैम सेफटी और डैम रिलेटेड जो डिजास्टर होते हैं, उनको प्रिवेंट करना, और जो इंटर स्टेट इस्चूज होते हैं, उनका समाधान निकालना, ये मकसद है, नेशनल डैम सेफटी अथरो में पास हो गया था यह भी आपको जाना चाहिए इसमें एक चेर्मेन है इस अथरोटी में और पांच मेंबर्स हैं साथी जो यह अथरोटी है इसमें फाइव विंक्स हैं एक तो है पॉलिशी और रिशर्च दूसरा है टेक्निकल तीसरा है रेगुलेशन चोथा है ऑफिसेस सपोर्ट करेंगे बाकिया आपको जाना चाहिए इसका जो मेन मकसद यही है कि आपने देखा होगा दो राज्यों के वीचा फिर तीन नाज्यों को लेकर काफी विवाद रहते हैं तो उनका निप्टारा और यदि किसी स्टेट का और प्राइवेट फर्म का कोई विवाद है डैम से संबंदित तो उसका निप्टारा करना इस ऑथरोटी का कारी रहेगा ट्रांस यूनियन सीबिल हैस पार्टनर्ड विद वीच फ़ॉलोइंग फोर नेशन वाइड एमसमी कंजूमर एजूकेशन फ्रोग्राम पूछ रहे हैं कि ट्रांस यूनियन सीबिल निya इसकी फ्ल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए देखे हैं फिकी होगया सिड सेबी होगया और टैफ्न होगया और नास्थ platforms लेक् Alg T में एमसमी कंजूमर एजूकेशन प्रोग्राम लौञ्च किया है जिसके ताहर् derivatives प्रिसमोल बिसमि यखोटे विए पारी हैं या वियापार हैं वो credit management, civil rank और commercial credit information के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके बाकी विकी के बारे में आपको जानना चाहिए स्थापन 1927 को हुई थी 1927 को headquarters न्यू डेली में स्थित है और यह हम office bearer की बात करें तो प्रेजिडेंट संजीव मेता हैं हाली में अपॉइंट हूए हैं और डिरेक्टर जनर हैं अरून चावला विस्टी इन इंडिया हैस हाइस नमबर ओफ डॉलर मिलियनेयर हाउस होल्ड्स एकोर्डिंग टू दा होरून इंडिया वैल्थ रिपोर्ट 2021 पूछ रहे हैं कि होरू के बारे में देखे होरून इंडिया वैल्थ रिपोर्ट 2021 इसको जो है जारी किया गया है और इसे के साथ होरून इंडिया लगजरी कंजूमर सर्वे 2021 इसको भी जारी किया गया है तो दोनों इंडिया जानेंगे अब इसमें क्या के दिया गया है देखे होरून रिसर्च इ वैल्थ है ऐसे 350 इंडियान बिलियनेर्थ पर ये सर्वे बता है कि 350 इंडियन मिलियनेर्थ है जो है बिल्कूल सुपर रीच है यान 12 वैल्थ पर सुपर रीच है और इनकी वेल्थ , 100 करोड़ा के आसपास है और जो एवरेज वेल्थ है इन 350 इंडियन मिलियनेर्स की वह 6.7 मिलियन यूएस डॉलर है और एवरेज इनकी 35 एर्स साथ इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि भारत में जो डॉलर मिलियनेर हाउस होल्ड्स हैं भारत में ये पिछले साल की तुलना में 11 परतिशत की बड़ोत 250,000 तक हासहुल्ड्स जो हैं, भारत में जैसे हैं, जो डॉलर मिलियनेर हाउस होल्ड्स है और साथ ये भी आगया है कि इनकी जो नेटवर्ट है वो कम से कम साथ करोर रुपय तो है ही बाकि आपको जाना चाहिए, इसमिल्योंनेर हाउस होल्ड्स हैं ये अगले पांस साल मे 30% increase कर जाएंगे और 2026 तक ये 6 lakh households हो जाएंगे ऐसा का है इस रिपोर्ट में साथी इस रिपोर्ट में भी का है कि यदि हम इंडिया की millionaire capital की बात करें यहां पर सबस्यादा millionaire है यह है आपकी मुंबई तो यहां पर 20,300 millionaires है millionaires household है उसके बाद डेली है फिर उसके बाद 30 नमबर पर call काता है साथी इन्होंने भी बताया है कि 36% Indian millionaires e-wallets का यूज़ करते है यानि कि UPI का यूज़ करते है अगर हम payment method की बात करें जबकि पिछली साल 18% यूज़ करते थे साथी इसमें ये भी का है कि 66% जो millionaires हैं भारत में वे अपनी personal और professional life को लेकर काफी खुश है जबकि 2020 में 72% था तो यहां पर थोड़े गिरावट देख लेंगे मिली है साथी अधी हम बात करें जो Indian millionaires हैं वो अपने बच्चों को किस देश में पढ़ाना चाते हैं तो उसम है न्यूजिलेंड फिर जर्मनी और अगर हम बात करें most preferred hospitality brand की तो वह ताज है उसके बाद भी रोए फिर लीला और यदि हम most preferred luxury watch brand की बात करें तो वह Rolex है इनके लिए और most preferred Indian jewelry retail brand की बात करें तो यह तनिश्क है most preferred luxury goods brand की बात करें तो लूइस वोइटन है और most preferred private jet brand की बात करें तो यह गल्फ इस्ट्रीम है किस which asset management company launched e-invest app पूछ रहें कि किस परिसमपत्ती प्रबंदन company ने e-invest app launch किया है options आपके सामने है और सही answer option C है एडल्वेस asset management so एडल्वेस asset management ने जो है एक mutual fund investing mobile application launch किया जिसका नाम है e-invest तो किसी भी तरह का जो financial transactions है जो investors है वो इस app के थूँ कर सकते है asset management company मतलब mutual fund होता है who is the author of the book titled dignity in a digital age making tech work for all of us तो इस पुस्तक के लेखा कौन है options आपके सामने है सही answer option A so Rokhana is the author of the book titled dignity in a digital age making tech work for all of us who has been conferred the Ramanujan prize for young mathematician पूछ रहे है कि युवा गणितग्यों को दिये जाने वाले Ramanujan पुरुसकार से किसे सम्मानित किया गया है options आपके सामने है सही answer option A है नीना गुपता जानेंगे इस question के बारे में देखिए question आपने दिसेंबर में भी पढ़ा था क्योंकि तब इनको नामित किया गया था और ये पुरुसकार अभी ने दे दिया गया है इसलिए फिर से ये news में है तो फिर से जान लेंगे तो जो प्रोफेसर नीना गुपता है ये Indian Statistical Institute ये भी आप याद रखे कि कोलकाता में है ये एक Strategy का आपका पार बन गया तो यहाँ पर ये Mathematician है और इनको रामारुजन प्राइस फोर यंग Mathematician 2021 इससे सम्मानित किया गया है क्योंकि उन्होंने एक Algebraic Geometry Problem जैरिस की Cancellation Problem इसको Solve किया है आपको बता दें कि ये और है ओवर ओल थार्ड विमन बन गई है तिस्री महिला है जिनको ये पुर्षकार दिया गया है और फोर्थ इंडियन बन गई है जिनको ये पुर्षकार दिया गया है और सबसे पहले ये साल 2005 में दिया गया था आपको जानना चाहिए यह award जो है annually दिया जाता है और इसको fund करता है Department of Science and Technology Government of India किसके साथ मिलकर ICTP यानि International Center for Theoretical Physics और International Mathematical Union IMU के साथ मिलकर अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूँ हम लिखते हैं ना math आपने क्या पढ़ा math पढ़ा math math एक wrong सब्द है math कुछ नहीं होता है हमेशा जब भी आप बोले maths बोले maths कभी भी math ना बोले math कोई subject नहीं होता maths ठीक है आपने क्या पढ़ा हमने maths पढ़ा है कौन सा भी से च्छा रखता है maths अच्छा रखता है ना कि math साथ है आपको जाना चाहिए यह जो prize है यह 45 साल से कम के जो mathematician है उनको दिया जाता है अब देख लेते हैं प्रिवेस assignment questions के answer Lee Singh whom Lee Singh loom is the PM of which country answer is Singapore swim a platform initiated by the government of India deals with which sector answer is education who is India's new test captain taking over from Virat Kohli who relinquished the role answer is Rohit Sharma who is the first woman from India to be elected as a member of the International Olympic Committee Neeta Ammani the theme of International Mother Language Day in 2022 is using technology for multilingual learning challenges and opportunities which UN agency approved the declaration on February 21st IMLT answer is UNESCO माफ कीजीगा और आप मैंसे कई ask friends से बिलकुल सही answer दिया है इसी तरह से friends साब बढ़ चेड़े कर participate किया कीजिए चले अब आज के हमारे English के शब्दे देखते हैं देखिए दो शब्द जो लिये हैं वैसे तो तीन लिये हैं पर दो शब्द ऐसे हैं जो मिलते जुलते हैं केवल एक E का अंतर है प्रणूर्शेशन भी उसका सेम है तो काफी अच्छा रहेगा आपके लिए जानना रामकृष्ण एड कौट इन आईटी ड्रैगनेट तो देखिए यहां पर हमारा जो शब्द है यह है एड एड का मतलब होता है साथी या फिर आपका सहयक जो आपके काम में आपकी मदद करें तो यहां पर क्या कह रहे हैं या आप यह देख सकते हैं अपर संबडी इंपोर और साथ ही उनके एड को जो उनके सहयक है या फिर उनके जो साज़ेदार हैं इस तरह से जो भी आप कह सकते हैं उनके साथ जो काम करने वाले हैं या उनकी जो मदद करते हैं उसको बोलते है एड इस पहले देखिया ए आई डी एड ठीक है उसके बाद क्या लिखा है देखि कि कोई तो है जो पकड़ा गया है रामकृष्णा के साथ भी है ना इनका साहिक रहा होगा उसका नाम इस आर्टिकल में दिया हुआ है तो डिरेक्ट है आपर नाम ने लिखा कि रामकृष्णा और ये परसंड जो है कोट इन आई टेगनेट ऐसा लिखा है बलकि एट का मतलब इनका जो कोई साहिक रहा होगा उसका नाम आर्टिकल में नहीं आपर दिया है तो जो है इनकम टेक्स डिपार्टमेंट जो है ये जो है कई तरह के अपने चान भी ने करता है लोगों पकड़ने के लिए जो क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने कोई घोटा दा किया हो है ना तो यहां पर अब देखिए पूरा सेंटेंस क्या बना कि आईटी का जो ड्रैगनेट है मतलब आईटी के आईटी डिपार्टमेंट का जो पूरा जो एक एक्शन चल रहा है है ना डेली वो कुछ ना गड़बडी मिली है अब दूसरा देखिए इंडिया सेंट्स मैडिकल एड टू अफगानिस्तान देख रहे हैं यह भी एड है यहां पर बस ए है यहां पर ए नहीं है अगला देखिए इंडिया एक्सेंड नाइन हंड्रेड मिलेन यूस टोलर एड टू सिटंका तो हमारा देखिया है यह दूसरे वाला एड जो है यहां पर ए नहीं है बस तो इस एड का मतलब क्या होता है सहायता करना हेल्प करना सपोर्ट करना यह एक्जामपल आप देख सेंट लें ही गैट सबाउट विद दा एड ओफ वोकिंग स्टिक गैट सबाउट गैट अबट का मतलब होता है कहीं चाना जैसे आपको यह मार्ट के में चले गए या फिर कहीं चले गए तो वह जो है गई घूमने गई या फिर मार्केट वह ग तो वो गई किसकी सहायता के लिए लिए एक ट्रैप डिनिस का उस वेक्ति की सहायता के लिए जो अपनी कार में ट्रैप डू रुखा या फिर फसा हुआ है एक महीरा ने इस ट्रीट पर रोड पर देखा कि वो व्यक्ति जो है ट्रबल में था इसलिए वो उसकी सायता में आई है उसकी सायता के लिए आई है तो यह दोनों चीज़े आप याद रखेगा अब आज के सायनमेंट कोशन देखते हैं गोल गुमबज इस लोकेट इन विच स्टेट और जगा का नाम भी बता दीजीगा इस टेट के साथ साथ बीबी का मकबरा इस टॉम लोकेट इन फिर से वही सेटी का नाम बता इजीगा और इस टेट का पांच के आज़र आप हमें कमेंट बोक्स में जरूर दीजेगा यदे आपको एक कोश्चन कांसर भी आता है तो भी आप हमें comment box में बता सकते हैं साथी current affairs funda को आप telegram पर भी join कर सकते हैं यहाँ पर regular video updates और current quiz जिसे हम आप सब एक लिए डालते रहते हैं साथी discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं दोस्ते आपर हमारे current affairs की playlist दी गई है इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ हमारे current affairs को शेयर जरूर करें आज का इस session आपको कैसा लगा हमें comment box में जरूर बताईएगा thank you guys